बिग बॉस 15 के प्रीमियर में सिदात सुकला को ट्रिब्यूट ना देकर बड़े बुरे फसे मिकर्स, फैंस कर रहे हैं थू थू ची हाँ सल्मान कान के विवादे तियालिटी शो बिग बॉस 15 ने टीवी की दुनिया में दस्तक दे दी है बिग बॉस 15 के मंच पर सल्मान कान कंटेस्टेंट्स के साथ खूब मस्ती कलते नजराए इसी बीच बिग बॉस 15 के मेकर्स सोसल मीडिया पर बूरी तरह से टोलिंग का सिकार हो गए है इस गुस्से की वज़ा बने है तिवंगत अभिनेता सिदाल सुकला जिनके देहान को आज एक महीना पूरा हो चुका है आज से टीक एक महीने पहले सिदाल सुकला ने दुनिया को अलिविदा बोल दिया था ऐसे में फैंस कयास लगा रहे थे कि बिग बस फुटिन के मेकर्स प्रीमियर एपिसोड में सिदाल सुकला को ट्रिब्यूट जरूर देंगे हाला कि बिग बस फुटिन के मेकर्स ने तो सिदाल सुकला का नाम तक नहीं लिया प्रीमियर एपिसोड देखकर सिधार सुगला के फैंस का खून खूल गया है जिसके बाद लोगों ने सोचल मीडिया पर बिग बॉस 15 के मेकर्स की क्लास लगानी शुरू कल दी लोगों का मानना की ऐसी हरकतों की वजह से मेकर्स बिग बॉस 15 को फ्लॉप करवा देंगे एक यूजर ने कमेंट करते हुए लिखा बिग बॉस 15 का प्रीमियर बक्वास है इन लोगों ने एक बार भी सिधार का नाम नहीं लिया एक डूसरे यूजर ने लिखा बिग बॉस 15 के मेकर्स ने सिधार सुकला को ट्रिब्यूट नहीं दिया देख लेना इस बार बिग बॉस 15 जरूर फ्लॉप होगा सिधार सुकला का कोई भी फैन बिग बॉस 15 नहीं देखेगा सिदार सुकला का द्यानत होते ही मेकर्स उसे भूल गए टीरपी बटोलने के लिए मेकर्स हर बार सिदार सुकला को शो में बुलाते थे तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए इतना ही नहीं कुछ लोगों ने तब बिग बॉस 15 को बॉयकॉट करने की धंकी देना शुरू कर दी है गॉलतला में कि बिग बॉस स्राइडिन का विनर बनने के बाद सिदार सुकला शो की जान बन गए थे बिग बॉस 14 में सिदार सुकला ने सिनियर बनकर एंट्री मारे थी वहीं बिग बॉस ओडिटी में भी सिदार सुकला मेहमान बनकर पहुचे थे दोस्तों वैसे तो इस शो का हर बार का सीजन विवादों में रहता है लगिन इस बार तो सो शुरू होने से पहले ही विवादों में फज़ गया है इस बार विवाद शो में रिया चक्रवर्ती के सामिल होने की खबरों पर हो रहा है हाली में खबर आई कि मेकर्स ने इस बार के सीजन के लिए एक्ट्रेस और दिवंगत एक्टर सुसांद सिंग राजपुत की एक्स कल्फरेंड रिया चक्रवर्ती को भी नियोता दिया है इसे लेकर लोगों में जबदस गुसा है सोसल मेडिया पर लोग रिया के साथ साथ सल्मान खान और बिग बॉस के मेकर्स को भी जमकर ट्रोल कर रहे है लोगों का कहना है कि मेकर्स सुसांद की मौत की साजिस रचने वाली एक्ट्रेस रिया को जान बुच कर शो में बुलाना चाहते हैं ताकि दिवंगत एक्टर के नाम पर जम कर TRP बटोरी जा सके। कई लोगों का यह भी कहना है कि रिया को शो में बुलाकर मेकर्स उन्हें सब के सामने बेगुना सावित करने के मूड में है। मालूम वो बीते साल जून के महिने में एक्टर सुसान ने सुसाइड कर लिया था और इसके बाद लोगों ने रिया को सुसान की मौत का जिम्मेदा ठहराया था। मामला इतना बड़ा कि पुलिस ने रिया चक्रवरती को अरेस्ट भी किया और वो जेल में भी रही। वैसे आप बिग बस फ्यूटिन के लिए क्या एक्साइड़ है तो अपना जवाब में कमेंट बॉक्स में जुरूर बताएं।